हाई गैस बेक टू मैं चैनल मैं सुचानवी फीमिली ब्लोक में आप सब की स्वागत है तो यहां पर देख लिए इस बरातरी के दिन यहां पर बाबा की मैं यहां पर लसी से जल अरपित कर रही हूं और घर पर ही कर रही हूं क्योंकि मुझे मंदीर पास में घर पर मंदीर है लेकिन जाने का टाइम नहीं मिलता तो यहीं पर बाबा की जल चरहा लोंगी और घर पर इसी भी लेंगा है और दर्शन कर लोंगी तो यहां पर बाबा की जल से अपना जल चरहा दिया है उसके बाद मैं यहां पर भांग दधूर जो भी है मैं यहां पर बाबा की अरपित क करूंगी और सबसे पहले में यहां पे जोज ला रही हूं और पुरा काम हो चुका था मेरा और शुबर-शुबर नहां भी लिया था बच्चे ने सबने नहा लिया था और उसके बाद यहां पे चोटे-चोटे बच्चे उनका भी आज बरत हैं और सबने रखा हुआ है और आ चरहाऊंगी बाबा की और भांग भी चरहाऊंगी क्योंकि मैं लेकर के पहले ही आगए थी एक दिन पहले ही रातरी में साम के समय तो मुझे मिल ली रहा था तो तीन वाला जो है मैं लेकर के आगए थी तीन पत्ते वाले कहते हैं कि तीन पत्ते वाले ही चरहाना चाहिए बोल एक ही मिला था, तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, तो भाव होना चाहिए है, तो उसके बाद मैंने यहां पर फल अर्पित कर रही हूं, केला, और अंगूर, बैर, और शेब, इसे मैं बावा की अर्पित कर दोंगी, और जो भी फल चराई जाती है, वो हम नहीं खा स करते हैं, क्योंकि मैं गाई को खिलाओंगी, या मंकी को खिलाओंगी, क्योंकि भोले नात की चड़ा हुआ है, तो मैं हमेशा कुछ भी चड़ाती हूं, तो मैं ऐसी करती हूं, तो उसके बाद सब कुछ हो गया, यहां पर मैं पुझा कर रही हूं, तो इसी तरीके से हर साल ऐसी करती हूँ, जो भी भोले नाथ मुझे सही रास्ते दिखाते हैं, जो भी आदेश देते हैं, उनकी किरपा से हम जो भी करना होता है, वो हम करते हैं, सबी करते हैं, सारी भक्त करते हैं, यहाँ पे मेरा पुजा अब हो चुका है, उसके बाद भगोले नाथ की चरन में चुक शांती रहे अपनी किर्पा एकदम प्राप्त हो और बस यही बने कमना शक्की है बना रहे हैं और मेरे ठाकुर जी भी कितने प्यारे लग रहे हैं मैंने इनकी कम जोल्टी पिनाई है और इसकी जो है टोपी पगरी जो भी है वह मैंने पिनाए नहीं था अब मैं दिखा पास से यह देखिए धर्शन कर लीजिए आप लोग भी कितने अच्छे लग रहे हैं और माई भी बहुत सुनी लग रही है बहुत शुन्दर लग रही है बहुत प्यारी से लग रही है आपने काफी वीडियो में देखा होगा और यहां पे मेरे छोटे छोटे ठाकुर जी कितने इनका व्याजबरत है और सबका रखे हुए हैं और आज मोशन भी बहुत अच्छा था बहुत अच्छा था यहां पे देखिए मैंने छोटा सा डिक्रेशन किया है क्योंकि अभी मेरे घर में काम चल रहा था तो मैंने मेरे से जो हुआ उतना मैंने किया मंदीर जाने क कि अब बहुत पास था तेकिन गई नहीं सामें देखूंगी और बड़ा मंदीर जाओंगी मैं आप से की बद्वह श्वागत है तो आज है शिवरातरी अब मेरा पुरा पूज़ा पाठ हो चुका है शिवरातरी की धेर शार सुख काम नाए और पूज़ा पाठ हो गई है अदेख सकते बहुत सारे मैंने कपरेद होई और शुखा नहीं तो आज मैंने डाल दिया है और अब मैं कुछ फालूल खालूंगी क्योंकि मेरे घर पे काम चल रहे हैं मिस्तीरी का तो इस होजा से बहुत बीजी हूँ और काफी दिन से थोड़ा ठकी हुई हूँ चलिए अब नीचे जाती हूँ कप्रप्रा सब डाल दिया है तो आज मैं नीचे आ गई हूँ अब अब मैंने डवल वाले नहीं विचाया है और उदर देखो शारी बाबू बैठे हुए है हमारे चुई आगे कौन तो यह वाले किलीन मैंने लिया था और आज मैंने नहीं विचाया कैसा लग रहा है आप कमेंट करके जरूर बताना एक कलर पसंद आ रहा है कि नहीं यह देखो मै अब जान भी भी खा रहा है अंगूर आज ममी का बले चाहा है अब इसको कंगी मैंने निक्या भी करूंगी तबे ठीक ने इसकी तो पेठा अच्छा लग रहा है और ममी तो माटती है जाट खाती है तो माटती है यह औक यह है और आज धूप बहुत दूप है और बहुत सारे कपने कलथा और ठकावट से थूदा लग रही मैं थोड़ा अराम करूंगी फिर कुछ करूंगी और मौसम भी ऐसी अजीव-जीव सी हो रही है चले पहले खा लेते हूं तो गाइज अब जो है थोड़ा शाम के शमय हो चुका है और मैंने बरत रखा है मेरे सारी बच्चे भी लड़ू कुपाल भी रखे हूं यह बरत और आप जारी किचन में बनाने के लिए बरत खुलने के लिए तो चलते हैं तो गाइज । man यहां पे मेने कड़ाया है और तेल और यहांपे हरी मीर्च का उसके बाद में इहांपे आलू करूंगी अलू मैंने में ज्यादा नहीं लिया है क्योंकि बस दो-तीं कटोरी बनजा लाल मिर्च पाउडर अपना मतलब थोड़ा तीखा सा बन जाए उसके बाद बस यही चीज मैं उसके बाद पानी आड़ कर दूंगी ज्यादा कुछ करना नहीं है यह सब बहुत असान तरीके से बन जाता है जटपट में बन जाता है तो मैं यहां पे दो तो यह तीन गलास प हो गया उसके बाद जो है इसको थोड़ा मिला दोंगी और उसके बाद जो है इसको वाला ने दोगी तो जब तक मैं यहां पे कुटू की आटा जब तक मल लेती हूं यहां पे मैंने जीरा और शेधा नमक लाल मिर्च पाउडर उसके बाद में यहां पे आट करूंगी सबजी बन गया है तो हम अब हम दूसरी गैस पर टांसफर कर दें गे उसके बाद में के स्टार्ट करोंगी तो कड़ाई तेल गरम हो चुका है और इसी तरीके से मैं बनाती हूं यह बहुत जल्दी बन जाते है असान तरीके से जो पूरी बनाते तो वह मुझे थोड़ा हाथ में लग जाता है जादा सा तो यह मुझे बहुत बेश्ट है और अच्छी से बन जाता है यह मैंने ममी से सीखा था फिर भी मैं बड़े-बड़े छोटे-चोटे भी बनाई जाती है मैं जल्दी-जल्दी कर रही हूं क्योंकि मुझे मंदीर भी तो मैं थोड़ा बड़े-बड़े बना देती हूं यह बहुत अच्छा बन जाता है और इसकी बहुत टेश्टी भी लगती है अच्छी लगती है तो सबसे पहले यहां पर बना करके मैं रेडी कर लोगी और इसको जो है सेखूंगी थोड़ा सा लो फिलेम पे ही तो यह जल भोग लगाओंगी तो यहां पर मैंने थाल लगा लिया है दही है सब्जी है पकोरे पानी है मैंने सबसे पहले मंदिर जाओंगी भोग लगाओंगी तो यहां पर मैं आ गई हूं ठाकुर जी की सबकी बरत खुलने के लिए भोग लगा दूंगी और तो भोग लगाओंगी मैं इसी तरह के से करती हूँ, उसके बाद घर में सब अपना पशाद अपना खाये जाते हैं, तो जो भी करती हूँ, इसी तरह के से मैं करती हूँ, और मेरा मन इसी तरह के से होता है, जो इनकी सारे होते हैं, जैसे इस लोग मुझे आदेश देते हैं, उसी तरह के से सब चलत यहव现在Tobeafog छुक е जानवी हो शारेट शैलें उसके बाद हम लोग अपना परशााद गरहन करेंगे और फिर उसके बाद यहां पर मंदर op i roads आझा सब तो यहां पर हम लोग बैट गए, अब खाने के लिए जानवी, यानवी के पापा, तो अब हम सब लोग खाएंगे, तो जल्दी जल्दी कहाना पिना खा लेतें, उसके बाद हम निकलेंगे, तो गईजिश्ट, अब हमाना कोड चुका है, अब हम जारे थोड़ा सा घुमने के लिए क्योंकि जानवी थोड़ा उस बहुत पशान करे थी कि चलो घुमने चलो घुमने चलो तब हम जारे घुमने के लिए अब मैं जारी हूँ तो गाइज अब हम मंदीर आ चुके हैं मंदीर के रास्ते में यह देखी यह दूसरा फ़र्ष्ट मंदीर है बहुत अच्छे से डोक्रेशन हुआ है बाबा की देख सकते हो वाव कितना अच्छा लग रहा है ना बहुत सुन्दर लग रहा है बहुत प्यारे लग रहा है और इसलिए में देखे, अब हम दूसरी मंदिर आज चुके हैं, जहां हम दर्सन करने आए हैं, यह बहुत शार हम हैं, बहुत आज हैं, यह बहुत- Прतीमन अंदर जार है। कर दो कर दो कर दो. कि अगा अब अफू आ हुआthe इसेसा अब भान इसेके घृऌ करले हाई गाईज अब मंदीर से दर्शन करके आ गए हैं और बहुत अच्छा लगा मंदीर जाकर के एकदम शुकुन मिला मुझे और जानवी को भी टौफी मिला है हैं वहाँ पर तो एक दिया था इसको सबको एक एक दे रहा था एक दो दो और इसने को पुरा डबा पक़र तरह चुनने लगए थी तो 3 4 लेकर आई है अब इसने कपरा भी चेंज कर ली अब ये शोएंगी तो वस हम लोग भी खाना पिना सबका हो चुका है मंदीर दर्शन क करके बहुत अनंद आया था और ज्यादा भी भी नहीं थी कि साम के समय बहुत बीर होती है अब थोड़ा कुछ डाउन हो गया था अभी पब्लिक आई रहे है और खाना पीना बहुत हुआ पर तो अभी चली रहे हैं लेकिन हम लोग घर से खाके गए तो बस हम लोग खाना था मिलती है कुछ नए वीडियो के साथ बाइ बाइ चोक्रेट